दोस्तों, Sushant केस में हमने Internet पर रिसर्च करके कुछ अहम जानकारियाँ हासिल की हैं। Bollywood के जुड़े सूत्रों की माने तो Sushant की कुछ बड़े producers से बहसबाजी हो गई थी। इसी वजह से कई production house ने उन्हें अपनी फिल्मों से बाहर कर दिया था। दरअसल उनकी आखिरी film online release हुई थी। यह फिल्म पहले 2018 में रिलीज होनी थी। उसके बाद इसकी रिलीज को आगे बढ़ाकर जून 2019 को की गई। हालाँकि फिल्म जून में रिलीज नहीं हुई, लेकिन उसके कुछ महीनों में ही production house ने film theatre में रिलीज करने के बजाय digital platform पर रिलीज कर दी। इससे वे बेहद नाराज थे। reports की माने तो तीन साल पहले Sushant की film Chanda Mama Door Ke की घोषणा हुई थी। फिल्म के लिए Sushant ने नासा की स्पेशल ट्रेनिंग ली थी। इसमें वे एक एस्ट्रोनॉट का रोल प्ले करने वाले थे। फिल्म के बजट को लेकर दिक्कत थी तो वे प्रोड्यूसर बनने के लिए भी तैयार थे, लेकिन एक दिन मीडिया के सामने फिल्म के ऑफिशियल अनाउंसमेंट के लिए Sushant को बुलाया गया। उन्होंने प्रोडक्शन का फोन नहीं उठाया। इसके बाद लगातार एक साथ कई प्रोडक्शन की फिल्मों से उनका बायकॉट किया गया था। film industry के करीबी सूत्र बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि एक तरफा गलती प्रोड्यूसर की थी, इसके लिए उनका रवैया भी जिम्मेदार था। सूत्र कहते हैं कि वे एक अलग दुनिया में थे, जो किसी बात को समझना नहीं चाहते थे। इसके बाद भी उनके हाथ में कई फिल्मों के ऑफर थे। यशराज की फिल्म शुद्ध देसी रोमांस और ब्योमकेश बख्शी के लिए Sushant ने संजय लीला भंसाली की रामलीला करने से भी मना कर दिया था। इसके बाद वे शेखर कपूर के साथ पानी में काम करने वाले थे और इसकी वजह से ही उन्होंने यशराज के एक अपकमिंग प्रोजेक्ट को मना कर दिया था। पानी को यशराज ही प्रोड्यूस करने वाला था, लेकिन अचानक से ही इस production house ने प्रोजेक्ट के लिए मना कर दिया। शेखर कपूर ने एक इंटरव्यू में बताया कि उस समय Sushant काफ़ी परेशान थे और घंटों फोन पर रोया भी करते थे। कुछ महीनों बाद ये भी सुनने में आया था कि Sushant को बिना बताए ही यशराज फिल्म्स ने उन्हें अपकमिंग प्रोजेक्ट बेफिक्रे से बाहर कर दिया है। Sushant की जगह रणवीर सिंह का नाम सामने आने लगा। इस खबर ने उनको काफ़ी परेशान कर दिया था। उन्होंने यशराज के साथ सारे प्रोफेशनल नाते तोड़ दिए। मीडिया reports की माने तो M S Dhoni the untold story की सफलता के बाद Sushant ने अपनी फीस बढ़ाने की मांग की थी, तो धीरे धीरे बड़े production house उनसे पल्ला झाड़ने लगे थे। कुछ दिन पहले के आर के ने बॉक्स ऑफिस के ट्विटर हैंडल पर हैरान करने वाले खुलासे किए गए हैं।
इस ट्वीट में कहा गया है, यह सच है कि केवल छह कंपनियाँ पूरे Bollywood को नियंत्रित करती हैं और वे किसी के भी करियर को खत्म कर सकते हैं यदि वे उसे पसंद नहीं करते हैं। इसमें Dharma, Y R F, T Series, Balaji, Nadiadwala, Salman Khan films. Sushant के निधन के बाद से ही शेखर कपूर का भी एक ट्वीट हर किसी को सोचने पर मजबूर कर रहा है। इस ट्वीट में शेखर कपूर ने लिखा था, मुझे पता था कि तुम किस दर्द से गुजर रहे थे। मुझे उन लोगों की कहानी पता है जो कि तुम्हें नीचा दिखा रहे थे और तुम मेरे कंधे पर रोया करते थे। काश कि उन बीते छः महीनों में मैं तुम्हारे साथ होता। काश कि तुमने मुझसे बात की होती। तुम्हारे साथ जो भी हुआ वो उनका कर्मा है, तुम्हारा नहीं। अब सीबीआई जांच का सबको इंतजार है। Sushant के साथ ये सब क्यों हुआ? देश को उम्मीद है कि जांच के बाद असलियत का पता लग ही जाएगा।
आपका इस बारे में क्या कहना है? अपनी राय कमेंट में ज़रूर लिखें। वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए।